वरुम सपने में देखता है कि वो बीच आउस के सामने खड़ा हुआ है असल में वरुम बचपन में एक बार बीच आउस गया था अपने दादा जी के साथ तो उसे सपने में वही दिखाई देता है कि वो एक बीच आउस के सामने खड़ा हुआ है और कुटों के रोने की आवाज आ रही है चारो ओर से एक आजीब सा सन्नाटा चारो ओर पसरा हुआ है जो बहुत ही डरा होना था वर्म धीरे धीरे करके बीच आउस के तरफ बढ़ने लगता है वो बीच आउस के में गेट को धीरे से खु़िता है दरवाज चरवर आते हुए और खुलते के साथ ही बीच आउस में से बहुत गंदी वदू आने लग जाती है वर्म अपनी नाग को बंद करता है और धीरे धीरे चलते जाता है वो सीडियों से उते हुए उपर की तरफ जाता है अब वो बीच आउस के बिलकुल बीच वाले कमरे में था वो कमरे के गेट को धीरे से खुलता है वो देखता है कि सामने की दीवार बहुत टीजी के साथ हिल रही थी ऐसा लग रहा था जैसे को किसी का दिल हो जो धड़क रहा है